सर्वप्रथम दीक्षा गुरु पाद पद्म नित्य प्रविष्ट ओम विष्णु पाद अष्टोत्तर शत श्री श्रीमशीला भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरणों में, तत्पश्चात नित्य लीला प्रविष्ट ओम विष्णु पाद अष्टोत्तर शत श्री श्रीमशीला भक्ति वेदांत शीला स्वामी महाराज जी के चरणों में अनंत कोटि दंडवत प्रणाम ज्ञापन करते हुए उनसे एतुई कृपा की वांछा करता हूँ। आज हम जिस स्थान पे आए हैं बड़ा ही रमणीय स्थान है ये, बरसाना के अंतर्गत जहाँ पे अष्ट सखियों के गाँव हैं, नोबारा नोबारी चौबारी, ये तुंग विद्या सखी का गाँव है। तुंग विद्या सखी के गांव के बिल्कुल पीछे ही, मंदिर के पीछे, इसका नाम है रत्न कुंड। और यहाँ पे बड़ी ही सुंदर Krishna की लीला हुई है, जिसको हमारे गोस्वामी वर्गों ने बड़ा ही सुंदर अपने ग्रंथों में वर्णन किया है, मुक्ता चरित्र। इस मुक्ता चरित्र में वर्णन किया है कि किस प्रकार से Krishna यहाँ पे मुक्ता की खेती करते हैं और बहुत सारी उन्होंने यहाँ पे मुक्ताएँ उगाई हैं। तो यहाँ पे Krishna ललिता, विशाखा, राधा जी के उस यूथ में जाते हैं और वहाँ पे आज ललिता और इनके पास बड़े सुंदर सुंदर मुक्ता इनको अपने घर से मिले हैं। तो Krishna के मन में आता है कि मैं भी इनसे जाके कुछ मुक्ता मांगूं। तो Krishna जब ललिता जी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ललिते तू मुझे कुछ मुक्ता दे दे, मुझे मुक्ता चाहिए जिससे मैं अपनी गैयाओं का श्रृंगार करूँगा। तो ललिता क्या करती है, उनकी बात को अनसुना कर देती है। तो Krishna को थोड़ा क्रोध आता है। Krishna बोलते हैं, अरे ललिते तेरा प्रियतम तेरे सामने खड़ा है, मैं तेरे से कुछ ज़्यादा मुक्ता थोड़ी ना मांग रहा हूँ, दो चार मुक्ता ही दे दे जिससे मैं, मेरी तो लाखों गैया हैं, जो मेरी दो प्रिय गैया हैं हंसनी और हरणी, मैं इन दोनों गैयाओं का श्रृंगार करना चाहता हूँ, थोड़े से ही मुक्ता दे दे। ललिता विशाखा सारी जो गोपियाँ हैं इनकी बात को अनसुना करती हैं। उतने में Krishna बोलते हैं, अरे ललिते ऐसा लगता है यौवन रूप धन को प्राप्त करके तेरे जो कान है उस पर पर्दे पड़ गए हैं, इसलिए तू मेरी बात नहीं सुन रही है। तो ललिता जी फिर बोलती हैं Krishna को, अरे Krishna बात तो सही है, ये जो मुक्ता है ये तो महर्षियों के श्रृंगार के लिए बने हैं, तो जब हम सब गोपियां अपना श्रृंगार कर रही हैं तो तुम्हारी महर्षियां बिना श्रृंगार के क्यों रहेंगी? तो हम तुम्हारी महर्षियों के लिए श्रृंगार के लिए भी कुछ ना कुछ मुक्ता ढूंढ के निकाल ही देती हैं। यानी कि वहाँ पे उनका उपहास कर रही हैं कि हम सब तो महर्षियाँ हैं और तुम्हारी महर्षियाँ कौन है, क्योंकि तुम ग्वाले हो तो गैया ही तुम्हारी पत्नी है, गैया ही तुम्हारी महर्षियाँ हैं और उसके श्रृंगार के लिए तुम्हें मुक्ता चाहिए। तो ललिता फिर एक एक करके मुक्ता निकालती है और मुक्ता के अंदर बहुत सारे प्रकार के ग्रेडेशंस होते हैं। तो एक एक मुक्ता निकाल के देखती है, अरे नहीं नहीं ये तो बहुत अच्छा मुक्ता है, इसे थोड़ी ना गैयों का श्रृंगार होगा। एक एक मुक्ता निकाल निकाल के पेटी से पेटी में ही डालती रहती है और फिर Krishna को बोलती है, देखो Krishna ये जितने भी मुक्ता हैं ये तो हमारे श्रृंगार के लिए बने हैं, अगर कोई छोटा मोटा मुक्ता होता तो मैं तुम्हें तुम्हारी गैयों के श्रृंगार के लिए दे देती, अभी तुम्हारी गैयों के श्रृंगार के लिए हमारे पास कोई भी ऐसा मुक्ता नहीं है, इसलिए जाओ यहाँ से। अब Krishna को आता है क्रोध। Krishna जाते हैं मैया के पास और यशोदा मैया को बोलते हैं, मैया मुझे मुक्ता दे जितने भी घर में हैं, और मैं मुक्ता की खेती करके गोपियों को दिखाऊंगा कि कैसे हम भी मुक्ता के स्वामी हैं, हमारे पास भी बहुत सारी मुक्ता है। तो यशोदा मैया देखती है छोटा सा लाल है, पता नहीं इसको क्या हो गया, मुक्ता की क्या कभी खेती होती है क्या। तो वो मैया से जिद करते हैं और मैया लाड प्यार में Krishna को कुछ मुक्ता दे देती है।
Krishna अपने सखाओं को बोलते हैं कि देखो इन गोपियों ने हमें मुक्ता नहीं दिया, अब हम सब लोग मिलकर बड़ी ही सुंदर मुक्ता की खेती करेंगे और उससे जो मुक्ता होंगे उससे हम अपनी सारी गैयों का श्रृंगार करेंगे, ताकि गोपियां जो है देखें कि किस प्रकार से गोपियों से ज़्यादा मुक्ता हमारी गैयाँ पहनेंगी। अब तो Krishna यहाँ पे आ, मुक्ता की खेती के लिए क्या करते हैं, चारों तरफ से जो हिंस की जो कांटक में झाड़ियाँ होती है उससे एक बांध बना देते हैं ताकि किसी को पता ना चले, कोई अंदर आके चोरी ना कर पाए। और अपने सखाओं को बोलते हैं तुम भी थोड़े थोड़े मुक्ता लेके आओ, और उस मुक्ता से बड़ी ही सुंदर खेती करते हैं, मुक्ता के बीज बो देते हैं। अब सिंचन किससे करेंगे? सिंचन करते हैं गोरस से, दूध से। और मधुमंगल को बोलते हैं मधुमंगल तू जा और विशाख ललिता से थोड़ा दूध मांग के ला। क्यों? क्योंकि अभी हम ललिता सखी से जब अपने इस मुक्ता की खेती के लिए दूध मांगेंगे और ललिता मना कर देगी तो इसके मना करने से क्या होगा, कल को वो हमसे आके जब मुक्ता मांगेगी तो हम भी उसको मना कर सकते हैं। तो मधुमंगल को जान पूछ के कौतुक रचने के लिए भेजते हैं ललिता के पास। ललिता सखी के पास मधुमंगल बोलते हैं कि देखो हमारे Krishna जो है मुक्ता की खेती कर रहे हैं और जब खेती हो जाएगी हम तुम्हें भी बहुत सारी मुक्ता देंगे गोपियों, इसलिए तुम थोड़ा सा हमें गोरस दे दो, दूध दे दो, जिससे हम अपने खेतों का सिंचन कर पाएँ। तो ललिता बोलती है कि ना तो हमें तुम्हारी मुक्ता चाहिए, ना हम हमें तुम्हारे उससे कुछ लेना देना, हम कोई गोरस देने वाली नहीं है, भाग यहाँ से। और अब क्या करते हैं Krishna, गोरस अपने सब सखाओं से लेके इसका सिंचन करना शुरू करते हैं। कुछ ही दिनों में बड़े ही सुंदर अंकुर निकल आते हैं। अब उस अंकुर को देख के पूरे ब्रज में खबर फैल जाती है, अरे Krishna जो मुक्ता बोए थे उसमें तो अंकुर निकल आते हैं। तो कई लोग बोलते हैं अरे ये तो कोई कंटकमयी झाड़ियों के अंकुर होंगे, ऐसे थोड़ी ना मुक्ता से कोई खेती हो जाती है। और उसके ही दो चार दिन बाद देखा तो अंकुर में से बड़े सुंदर सुंदर पुष्प निकल आए। अभी जो पुष्प निकल आए, पुष्प की ऐसी सुगंध थी कि पूरा का पूरा चौरासी कोस जो ब्रज है, पूरे ब्रज के अंदर यहाँ से जो पुष्प हो गए उस पुष्प का जो सुगंध है पूरे ब्रज में फैल जाती है। अब सब लोग सोचते हैं कि नहीं कुछ ना कुछ तो चमत्कार होने वाला है। और कुछ ही दिनों में फिर क्या होता है, यहाँ पे बड़े ही सुंदर सुंदर मुक्ता निकलते हैं, लाल, पीले, नीले, हरे, अनेक अनेक प्रकार के रंगों रंगीन मुक्ता निकल आते हैं। अब Krishna क्या करते हैं, उन मुक्ताओं से गोपियों को चढ़ाने के लिए अपनी सारी गैयों का श्रृंगार करते हैं, गैयों के श्रृंग का श्रृंगार करते हैं, हिरणियों का श्रृंगार करते हैं, तोते का श्रृंगार करते हैं और सारे वन के पशु पक्षियों को भी मुक्ता बना देते हैं, लेकिन गोपियों को एक भी मुक्ता नहीं मिलती। और अब गोपियां आपस में मीटिंग करती हैं। गोपियां कहती हैं अरे जब Krishna मुक्ता उगा सकते हैं तो क्या हम Krishna से कम है क्या, हमारे पास तो उससे ज़्यादा बीज है, हम भी मुक्ता उगाएंगी। तो ललिता बोलती है सब गोपियों को, अरे तुम्हें वायु रोग हो गया है क्या, या तुम्हारी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, कैसी बातें करते हो। Krishna जो साधारण बालक है क्या, जिसने खेल ही खेल में इतने बड़े गिरिराज को उठा दिया, जिसने खेल ही खेल में अघासुर, बकासुर, तृणावर्त, पूतना कितने बड़े बड़े दैत्यों को मार दिया, तुम क्या सोचती हो कि तुम मुक्ता की खेती कर लोगी। तो उतने में एक सखी बोलती है कि देखो ब्रज में जो पूर्णमासी देवी हैं वो सारे मंत्रों को जानती हैं और ब्रज की मूल देवी वही हैं। तो हम लोग पूर्णमासी देवी से चल के सलाह करते हैं, अगर वो बोलेंगी तो हम करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो तुंग विद्या बोलती है कि नहीं नहीं, पूर्णमासी की जो शिष्य है नंदीमुखी, वो भी मंत्र कम नहीं जानती है, वो उनकी शिष्य है, तो हम नंदीमुखी से ही पूछ लेते हैं। तो सारी गोपियाँ पूरा युद्ध बना के नंदीमुखी के पास जाती हैं और नंदीमुखी जो है थोड़ा Krishna पक्ष भी लेती है। तो नंदीमुखी सब गोपियों को कोतुल रचने के लिए बोलती है कि अरे तुम क्या इसमें कोई Krishna का चमत्कार समझते हो क्या, जो Krishna ने इतने सारे मुक्ता उगा दिए? ये तो ब्रज भूमि का प्रभाव है, ये तो ब्रजभूमि का महिमा है, इसमें Krishna की क्या महिमा? ये ब्रजभूमि ही कैसी है? ब्रह्मा जी ने क्या बोला है? चिंतामणि प्रकर सदम सौकल्प वृक्ष लक्षावृतेषु सुरभिरभिपालयंतम लक्ष्मी सहस्र सहस्र सेव्यमानम गोविंदमादि पुरुषम तम हम भजामि। कि यहाँ पे तो कल्प वृक्ष उगते हैं, पूरी की पूरी धाम कैसा है? चिंतामणि है, लाखों लाखों लक्ष्मियाँ इस धाम की सेवा करती हैं। तो ये तो ब्रजभूमि का ऐसा प्रभाव है। अरे गोपियों, अगर तुम भी मुक्ता की खेती करोगी तो तुम्हारे भी मुक्ता आएंगे और Krishna से भी अच्छे मुक्ता आएंगे। तो सब गोपियाँ कहती है देखो अब तो नंदीमुखी ने भी बोल दिया, अब हम सब लोग मिलके खेती करती हैं। अब खेती करने के लिए बीज चाहिए, तो सारी गोपियाँ अपने घर से हैं थोड़े थोड़े मुक्ता लेके आती हैं और गोपियाँ कहती हैं कि जितना Krishna ने खेती करी थी हम Krishna की दो गुना करेंगी। तो ललिता जी एक स्थान चिन्हित करती है जहाँ पे दो गुना Krishna के स्थान से दो गुना, और वहाँ पे सब गोपियाँ आके अपने जो मुक्ता है उसको बीज के रूप में बो देती हैं। अब जब ये बात पता चलती है चंद्रावली को, जो कि विपक्ष की गोपी है, तो चंद्रावली देखती है कि Krishna ने एक खेत में करा, राधा जी दो खेत में कर रही है, तो हम तीन खेत में करेंगे। तो चंद्रावली भी अपनी सारी सखियों को बुलाती है अपने यूथ की, और वो तीन गुना खेत तैयार करती है Krishna से, और वहाँ पे वो भी मुक्ता अपने बो देती है। अब मुक्ता बोने के बाद होता क्या है कि आ, इनको भी गोरस चाहिए। अब गोरस लाए तो लाए कहाँ से इतना सारा? तो ये सब लोग क्या करती हैं, जो अपना गोरस है वो तो सिंचन में लगाती ही हैं, और अपने जो घर से गोरस है सब गोपियाँ अपने घर से थोड़ा थोड़ा दूध चोरी करना शुरू करती हैं और उससे अपने खेतों का सिंचन करना शुरू करती हैं। अब जितने भी ब्रजवासी हैं वो देखते हैं हो क्या रहा है, हमारे घर के मुक्ता भी गायब हो गए, हमारे घर से जो दूध है वो भी दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है। अब जो Krishna है जानबूझ के मधुमंगल को भेजते हैं, मधुमंगल जाओ और गोपियों से पूछो कि उनको दूध चाहिए क्या खेती के लिए। अब गोपियां जो कार्य कर रही हैं इसको बहुत गुप्त रूप से कर रही है, किसी को पता ना चले, Krishna को पता चल जाता है। मधुमंगल आते हैं दोबारा, बोलते हैं कि देखो हम तो तुमसे दूध मांगने के लिए आए थे, तुमने मना कर दिया था, लेकिन हमारे Krishna बड़े उदार हैं और वो पूछ रहे हैं क्या तुम्हें अपनी खेती के लिए गोरस चाहिए। तो ललिता मधुमंगल को बोलती है, अरे मधुमंगल तू लटगवार, पेटू ब्राह्मण, तुझे क्या लगता है हम तुम्हारी तरह थोड़े से धन के लालच में आके अपने स्वभाव को बदल देंगी? हमारा स्वभाव है क्या, हम लोग गोप जाति है। गोप जाति क्या करती है, गैयों का पालन करती है। हम Krishna की तरह धन के पीछे लोलुप नहीं है। Krishna ने तो क्या किया, थोड़े से धन के लालच में आके अपना स्वभाव ही बदल दिया, लेकिन हम गोप गोपियां हैं, हम कोई इतना निकृष्ट कार्य थोड़ी ना करेंगे जो हम खेती करेंगी। हम तो अपनी गैया को ही पालन करते हैं, हम ग्वालों का ही काम करेंगे। भाग यहाँ से। मधुमंगल को भगा देती हैं। अब गोपियाँ क्या करती हैं, कुछ दिनों बाद उनके भी अंकुर आ जाते हैं। सारी गोपियाँ बड़ी प्रसन्न होती है, हमारे भी अंकुर आ गए, हमारे भी अंकुर आ गए। तो सारी गोपियाँ बड़े आनंद में होती है। उतने में ही एक गोपी आके ललिता के कान में बोलती है, ललिते हमारे जो अंकुर हैं और Krishna के जो अंकुर थे उसमें बहुत अंतर है। मैंने Krishna के अंकुर को चुपचाप जाके, जब कोई नहीं था, निर्जन में जाके परीक्षण किया था, उसके अंकुर और हमारे अंकुर में बहुत अंतर है। कहीं ऐसा ना हो कि हमारे अंकुर से बाद में कंटक में झाड़ियाँ आ जाए और पूरे ब्रज में उपहास उड़ाना पड़े, इसलिए अपने इस खेत को चारों तरफ से अभी हम ढक के रख देती हैं। तो ललिता बोलती है हाँ हाँ। तो सारी सखियाँ मिलके अपने पूरे इस जहाँ पे इन्होंने बोया है उस पूरे को ढक देती हैं, ताकि किसी भी प्रकार से कल को अगर कंटक में ही झाड़ियाँ हो तो हमारा उपहास ना हो। और कुछ दिनों बाद फिर क्या होता है, वहाँ से बड़े सुंदर सुंदर कंठ में ही झाड़ियाँ ही निकलती हैं और गोपियाँ जो हैं बड़ी दुखी होती हैं कि अरे Krishna ने किया तो उगे उसके मोती और हमने किया तो हमारी उगी कंटक में ही झाड़ियाँ। अब सारी गोपियों के ऊपर दो पहाड़ आ जाते हैं। पहला पहाड़ आ जाता है घर वालों का ही। घर वाले बोलते हैं कि हमारे सारे मुक्ता कहाँ चले गए। अब इन्होंने घर वालों को मुक्ता भी देने हैं जो बीज के रूप में दिए थे। दूसरा यहाँ पे Krishna जो है उनका उपहास उड़ा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अभी ये मुक्ता दे तो अपने घर वालों को वापस जो मुक्ता ली थी दे तो दे कैसे। तो सब गोपियों के यहाँ पे जब कंटक में सारी लताएं आ जाती हैं, सारी झाड़ियाँ फूस आ जाती हैं, तो फिर सब गोपियाँ आपस में बैठ के फिर से विचार करती हैं। और फिर राधा जी कहती है कि देखो अभी हमारे ऊपर तीन संकट आ चुके हैं। सबसे पहला संकट तो है कि जो ब्रज में चारों तरफ क्या हमारा होगा, अपयश होगा कि गोपियों ने खेती करी और निकल के क्या आ गई, हिंसकमयी लताएं, हिंसकमयी कंट, कंटक की झाड़ियाँ आ गई, उसको भी हम सहन कर लेंगी। दूसरा, Krishna अपने सखाओं के साथ हमारा उपहास उड़ाएंगे, उसको भी हम सहन कर लेंगी। लेकिन अभी सबसे बड़ा जो संकट हमारे सिर पे आया है वो है हमारे अपने परिवार वाले। हमारे परिवार वाले हमसे बार बार मुक्ताएँ मांग रहे हैं। अब हमें किसी ना किसी प्रकार से उनको मुक्ताएँ तो देनी पड़ेंगी। अब कुछ ऐसा कुछ करो जिससे कि हम Krishna से मुक्ताएँ खरीद लें और उन मुक्ताओं को फिर हम क्या करें, अपने घर वालों को देख के संतुष्ट कर दें। तो उतने में तुंगविद्या बोलती है कि एक बारी क्यों ना हम सबसे पहले नंदीमुखी के पास जाएं, क्योंकि नंदीमुखी ने तो बोला था कि अगर तुम करोगी तो तुम्हें क्या मिलेगा, तुम्हें यहाँ से मुक्ताओं मुक्ताएँ मिलेंगी ही मिलेंगी। तो नंदीमुखी के पास सब जाती हैं। तो नंदीमुखी ने उस समय जब उनको बोला था कि जब तुम इस मुक्ताओं की खेती करोगी तो तुम्हें निश्चित मुक्ता मिलेंगे, तो नंदीमुखी ने क्यों बोला था, क्योंकि नंदीमुखी देखना चाहती थी Krishna और राधा की जो कौतुकमय लीलाएं अभी आगे होने वाली है, उस कौतुकमय लीलाओं को रचने के लिए नंदीमुखी को तो बीज मिल गया था। और उस बीज के लिए उन्होंने क्या किया, गोपियों को बोला कि हाँ तुम करो, और अब वो उस फल को देखेंगी जिसमें राधा और Krishna का आपस में प्रेम वार्तालाप होगा।
तो नंदीमुखी को सब बोलती हैं कि नंदीमुखी, हमने तेरे कहने पे ही अपने घर वालों से सारी मुक्ताएँ लेके आए और तेरे कहने पे ही हमने दो गुना चार गुना पैसे दे के गौ रस से अपना सिंचन किया खेतों का। अब तू ही बता ये कंटकमयी झाड़ियाँ कहाँ से आ गई? तो नंदीमुखी कहती है कि देखो गोपियों, तुम बड़ी भोली भाली हो, जब तुमने यहाँ पे मुक्ताओं की खेती कर रहे थे, क्या तुमने यहाँ पे किसी को रात को रखा था देखभाल के लिए? सब गोपियाँ बोली नहीं रखा था। तो Krishna ने क्या किया, Krishna अपने सखाओं के साथ आए और रात को उन्होंने क्या किया, तुम्हारे सारे जो मुक्ताएं थे उसको निकाल लिया और उसके अंदर उन्होंने उस ये कंटक में झाड़ियों के बीज डाल दिए थे। तो गोपियों को और गुस्सा आ जाता है। ललिता बोलती है अरे बस कर, अब तो शांत हो जा, इतना करने के बाद भी देखो शांति नहीं है, तू भी लगता है कि Krishna की नटनी है, Krishna भी धूर्त है और तू भी धूर्त शिरोमणि है, जाके उसकी नटनी बन जा। और तू क्या कर रही है, इतना होने के बाद भी तू हमें फिर बोल रही है कि हम फिर से मुक्ताएं लेके आएँ और हम फिर से खेती करें। हमें पता है कि ये जो भी सारा प्रभाव हुआ है Krishna ने अपनी शक्ति से किया है, नहीं तो हमारे को भी मुक्ताएं मिल जाती। फिर राधा जी बोलती है कि देखो अब इसको डांटने से भी क्या प्रयोजन, अब कुछ ऐसा करो, कोई ऐसा उपाय करो कि जिससे हमें Krishna से कुछ मुक्ताएं मिल जाए और हम सबसे पहले अपने घर वालों को शांत कर दें, नहीं तो घर वाले भी हमें प्रताड़ित कर रहे हैं और यहाँ पे ब्रज वाले भी हमारा अपयश कर रहे हैं चारों तरफ। तो फिर क्या करती हैं राधा जी, चंपकलता को बोलती हैं कि चंपकलता तुम जाओ Krishna के पास और Krishna से पूछो कि वो अपनी मुक्ताओं का कितना मूल्य लेंगे और उनको उनका मूल्य चुका के कुछ मुक्ताएं लेके आओ। सबसे पहले हम अपने सास ससुर को, अपने पतियों को संतुष्ट करें। तो चंपकलता बोलती है कि देखो मैं अकेले तो जाने नहीं वाली, क्योंकि Krishna और मधुमंगल सुबल सब वहाँ पे हैं, तो कम से कम मैं अपने साथ इस अपनी एक सखी कंचन लता को साथ लेके जाऊंगी। तो कंचन लता कहती है कि नहीं मैंने नहीं जाना। चंपक लता बोलती है मैं तो चल रही हूँ ना, तो मेरे पे विश्वास करके चल। तो राधा जी के पक्ष से चंपक लता और कंचन लता ये दोनों जाती हैं, ये दोनों जाती हैं Krishna के पास और Krishna को जाके बोलती हैं कि Krishna हम तुम्हारी अनुरागनी हैं और हमें तुमसे कुछ मुक्ताएं खरीदनी हैं, और ऐसा मत समझना कि मुक्ताओं की मथुरा में कमी है, हम चाहे तो मथुरा बाज़ार जाके ख़रीद सकती हैं, लेकिन हम सोच रही हैं मथुरा इतनी दूर क्यों जाएं जब यहीं पे ही हमारे यहाँ पे क्या मिल रही है, तुम मुक्ताएं बेच रहे हो। और दूसरा कि तुम्हारा भी कुछ मुनाफा हो जाएगा कि तुम्हारी मुक्ताएं हम लोग खरीद लेंगी, तो तुम बताओ कि कितना मूल्य लोगे और हमें कुछ मुक्ताएं दे दो। तो Krishna बोलते हैं सुबल और मधुमंगल को कि देखो राधा जी खुद तो आई नहीं है और किनको भेज दिया है, कंचन लत चंपक लता और कंचन लता। कंचन क्या होता है, कांचन होता है सोना, सोने की एक लता। तो क्या सोने की एक लता से इन मूल इसका मूल्य चुकाया जा सकता है? अरे गोपियों, ये जो मेरी जो मुक्ताएं हैं, जो मेरी मुक्ताएं हैं, जो वैकुंठ के, जो वैकुंठ में भगवान विष्णु है, भगवान विष्णु अपने गले में कौस्तुभ मणि धारण करते हैं। तुम जानती हो ये जो मेरी मुक्ताएं हैं ये उस कौस्तुभ मणि से भी बहुमूल्य है। तो तुम अगर अपना सारा घर भी बेच दो, अपने सारे परिवार को बेच दो, अपनी सारी गैयाँ बेच दो, तब भी तुम मेरी एक मुक्ता की भी कीमत नहीं चुका सकती। और तुम चली हो कंचन लता, यानी कि सोने की, उससे मेरा इसका मूल्य चुकाने चली हो, चलो जाओ यहाँ से। तो उतने में ना वो गोपी को बड़ा गुस्सा आ जाता है और वो चंपक लता को बोलती है, मैंने तेरे को बोला था ना कि मुझे इस धूर्त के पास नहीं जाना, इसको अपनी मुक्ता अपने पास ही रखने दो और मैं चली। चंपक लता बोलती है, तू अकेली क्यों जाएगी, मैं भी तेरे साथ चलती हूँ, मैं भी इस धूर्त के पास नहीं रहूँगी। दोनों आके राधा जी को बताती हैं कि देखो राधा जी, Krishna तो किसी भी मूल्य को देके इन अपनी मुक्ताओं को नहीं देना चाहते हैं, अब क्या किया जाए। तो उतने में ही तुंग विद्या बोलती है, हम ऐसा करते हैं, मधुमंगल को बुलाते हैं। मधुमंगल को अपने पक्ष में बुलाती है गोपियाँ और मधुमंगल को बोलती है, देख मधुमंगल, हम तेरे को कितना मिठाई खिलाती हैं, तेरा तो हमारे प्रति स्नेह होना चाहिए, हम तेरे को कितना स्नेह करती हैं, तू कुछ ऐसा उपाय निकाल जिससे हमें सम समुचित मूल्य पे Krishna अपनी मुक्ताएं बेच दें, जिससे Krishna को भी उसका मूल्य मिल जाए और हम भी इतना मूल्य हो कि हम भी मूल्य चुका सके, कोई ऐसा उपाय निकालो। तो मधुमंगल बोलते हैं कि देखो जो मेरे Krishna है वो बहुत सरल हैं, तुम एक बारी मेरे साथ चलो और मैं तुम्हारी आपस में संधि करवा दूंगा और मैं तुम्हें मुक्ताएं दिलवा दूंगा। अब यहाँ पे कौतुक आगे बच बढ़ना शुरू होता है। क्या करते हैं मधुमंगल सब गोपियों को जब लेके जा रहे होते हैं, ललिता बोलती है नहीं राधा, हम तुझे नहीं जाने देंगे। राधा को पास में ही किसी कुंज के अंदर छुपा देती हैं और सारी गोपियां जो हैं फिर मधुमंगल के साथ जाती हैं Krishna के पास। अब Krishna जो है इतना सारा गोपियों का जो यूथ आया है उसके अंदर ढूंढ रहे हैं कि मेरी राधा कहाँ है, राधा कहाँ है, राधा कहाँ है। तो उतने में पूछते हैं कि अरे गोपियों, राधा जी नहीं आई? तो ललिता बोलती है कि हाँ हाँ, राधा जी को जटिला गोटिला ने घर के किसी विशेष काम के लिए रोक लिया, इसलिए वो नहीं आई हैं। अच्छा ठीक है, राधा जी को मुक्ताएं नहीं लेनी होंगी इसलिए वो नहीं आई होंगी। तो ललिता बोलती है नहीं नहीं, उनको मुक्ताएं तो लेनी है, तुम बताना कि उसका कितना मूल्य बनता है, उसका मूल्य हम चुका के हम उसकी मुक्ताएं लेके जाएंगी। Krishna बोलते हैं कि देखो भाई, सीधी सी बात है, जो आएगा वही अपना मूल्य चुका के यहाँ से मुक्ताओं को लेके जाएगा, अगर कोई किसी और को भेजेगा तो उसको चार गुना मूल्य देना पड़ेगा और चार गु चार गुना मूल्य देने पर भी उनको अच्छी नहीं, उनको गंदी मुक्ताएं ही दी जाएंगी। तो अब निर्धारित किया जाए कि हर गोपियों के हर गोपियों को अलग अलग किसको कौन सी मुक्ता चाहिए और क्या मूल्य देना है। तो मधुमंगल पेटी लेके आते हैं और उस पेटी के अंदर वो क्या करते हैं, बहुत सारी मुक्ताएं हैं, निकालना शुरू करते हैं। अरे नहीं नहीं, ये तो इतनी सुंदर मुक्ता है, इसे तो मैं अपनी बंदरी को सजाऊंगा, ये गोपियों को क्यों देनी, उसको उसमें रख देते हैं। अरे नहीं नहीं, ये तो मेरी गैयों के लिए सजाऊंगा, इन गोपियों को क्यों देनी। तो घटिया से घटिया जो मुक्ताएं हैं उनको निकालते हैं, क्योंकि जब फसल होती है तो फसल में क्या होता है, अच्छी फसल और थोड़ी गंदी फसल। तो गंदी गंदी मुक्ताओं को निकाल के बोलते हैं कि चलो अब ये हम इनको बेचेंगे। अब बोलते हैं कि मूल्य क्या देना है। तो गोपियाँ बोलती हैं कि देखो जितना मूल्य बनता है तुम इसका बता दो, जितना हमारे पास नगद है उतना अभी हम नगद दे देंगे, जो बाकी का बचा सो हम उधार दे देंगे। तो Krishna कहते हैं नहीं नहीं, इन गोपियों पे भरोसा नहीं करना, उधार दे देंगे। तो Krishna के सखा बोलते हैं हम ऐसे करते हैं ना Krishna, यहाँ पास में ही क्या है, जो यहाँ की जो जितनी भी जो गोप कन्याएं हैं जो चोरी करते हुए पकड़ते जाती पकड़ी जाती हैं, क्या चोरी करते हुए, यहाँ के फूल, जो यहाँ की जो वृंदावन वन की जो शोभा है वो क्या है, वहाँ के यहाँ के बड़े सुंदर सुंदर फूल हैं, उन फूलों को चोरी करते हुए जो भी गोप कन्याओं को अभी तक हमने पकड़ा है, पीछे ही हमारा क्या है, पीछे ही हमारा उसका एक आ, माधवी लता का बड़ा ही सुंदर बना हुआ कुंज है। वो कुंज क्या है, मानो वो कुंज क्या है, कारागृह है, जिसके अंदर हमने सारी उन गोप कन्याओं को चोरी करते हुए पकड़ के वहाँ पे डाल दिया है। तो विशाखा जी को भी वहाँ पे हम रख देते हैं और विशाखा जी को वहाँ पे रख देते हैं, और क्या करेंगे कि जब सारी गोपियाँ अपना उधार चुका देंगी तब हम विशाखा को वहाँ से छोड़ देंगे। Krishna ऐसे बोलते हैं। तो मधुमंगल बोलते हैं अरे Krishna, तुझे पता है ये गोपियाँ कितनी चतुर हैं, तू सोच रहा है कि मैं विशाखा को वहाँ पे बंद कर दूंगा और जब गोपियाँ मूल्य दे जाएंगी उनको मैं छोड़ दूंगा, ये विशाखा वैसे ही वहाँ से भाग जाएगी तेरे को चकमा दे के। तो Krishna बोलते हैं कि देखो भाई, मैं पूरी रात वहीं पे जागा रहूँगा उस निकुंज के बाहर और मैं देखता हूँ वो कैसे जाएंगी। अरे नहीं Krishna, देख तेरी आँख लग जाएगी। तो सुबल बोलता है कि नहीं नहीं, जहाँ पे रात को विशाखा है और अन्य गोपियाँ हैं वहाँ पे तो पूरी रात Krishna जागरण कर सकते हैं, इसकी आँख कैसे लगेंगी। तो सब गोपियाँ जो हैं हंसना शुरू होती हैं। उतने में ही फिर गोपियाँ बोलती हैं कि देखो Krishna, हमारे पास समय ज़्यादा नहीं है, तुम बताओ कितना मूल्य लेना है और हम हम मूल्य दे के फटाफट यहाँ से जाना चाहती हैं, हमारे घर वाले जो है हमारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो Krishna बोलते हैं कि देखो ललिता, तुम्हें मेरे साथ युद्ध करना पड़ेगा, मैं हर गोपियों के लिए अलग अलग मूल्य बताऊंगा। तो ललिता तुम्हारा मूल्य क्या है कि तुम्हें मेरे साथ युद्ध करना पड़ेगा और युद्ध में अगर तुमने मुझे परास्त कर दिया तो तुम यहाँ से मुक्ताएँ लेके जा सकती हो। तो उतने में ही मधुमंगल बोलता है कि अरे Krishna, ललिता इतनी कोमल गोपी और तुम इतने कठोर, ये तो कोई बात नहीं है, तुम गोपियों के साथ युद्ध करोगे वो तो परास्त हो ही जाएंगी और फिर उनको मूल्य भी नहीं, उनको तो फिर आ, मिलेंगी ही नहीं मुक्ता। तो Krishna बोलते हैं कि नहीं नहीं, तुम इन गोपियों को ऐसा मत समझो, ये गोपियाँ कैसी हैं, राधा जी, राधा जी जब Krishna के सामने आती हैं तो क्या होता है, वेणु करानि पतितम स्खलितम भ्रष्टम चपीत वस्त्रम ब्रजराज सुनो। जब राधा जी की केवल कटाक्ष से ही Krishna के जो है वस्त्र गिर जाते हैं, Krishna स्वयं गिर जाते हैं। तो वहाँ पे जो सारी गोपियाँ हैं वो समझ लेती है कि Krishna ने हमें कुछ बेचने तो है नहीं और Krishna क्या कर रहे हैं, केवल हमारे साथ चाटुपूर्ण बातें ही कर रहे हैं। तो सब गोपियाँ बोलती हैं कि चलो हम मथुरा से ही खरीद लेंगे, चलो यहाँ से, हमें कोई Krishna से मुक्ता खरीदने की आवश्यकता नहीं है। और बिल्कुल रूठ के जाने लगती हैं। तो उतने में ही नंदीमुखी आ जाती है। नंदीमुखी बोलती है कि नहीं चलो मैं तुम्हारा संधि कराती हूँ। तो नंदीमुखी बोलती है कि देखो पूर्णमासी देवी ने आदेश दिया है कि Krishna तुम इन गोपियों को मुक्ताओं को बेच दो और इसका जितना मूल्य बनता है, जितना ये चुका सके उतने मूल्य के अनुसार तुम इनको बेचो।
अब मूल्य जो है, गोपियों तुम बताओ कि क्या मूल्य बनता है, तुम ही बता दो। तो ललिता कहती है, ललिता पूरी बात पलट देती है। ललिता बोलती है कि देखो, ये जो पूरा का पूरा वन है वो किसका है? ये पूरा वन है श्रीमती राधा रानी का। अगर कोई ज़मींदार हो और ज़मींदार के उस ज़मीन में अगर कोई किसान खेती करे तो उस खेती का एक भाग मिलता है, छः में से एक भाग मिलता है किसान को, बाकी उसका जो पांचवा हिस्सा है, पांच हिस्से जाते हैं उसके मालिक को। तो अगर देखा जाए जितनी भी इन्होंने खेती करी है तो ये सारी की सारी खेती जो है बनती तो है श्रीमती राधा रानी की। ये सारे रत्न किसके हैं? श्रीमती राधा रानी की ही सारी मुक्ताएँ हैं। उसका जो छठवां भाग है वो केवल Krishna को मिलेगा, क्योंकि उसने इतनी मेहनत करी है अपने सखाओं के साथ। तो अब इसका मूल्य ही क्या देना? इसका मूल्य तो ये है कि Krishna चुपचाप क्या करे, अपना छठा हिस्सा रख के बाकी पांच हिस्से जो है हमारी स्वामिनी राधा जी को दे दे, क्योंकि यहाँ की ज़मींदार कौन है, वो तो राधा रानी है। तो उतने में ही जो मधुमंगल है उसको बड़ा क्रोध आ जाता है। मधुमंगल बोलता है, अच्छा अगर ऐसी ही बात है तो तुमने भी तो मुक्ताएं को खेती करी थी, ये तो Krishna जो है ये Krishna की अपनी ब्रह्मचर्य है, Krishna का इतना तीव्र ब्रह्मचर्य है कि उसके ब्रह्मचर्य से क्या हुआ, सारी मुक्ताएं जो हैं इस धरती से सारी मुक्ताओं की खेती हुई है। ललिता बोलती है हाँ हाँ, तेरा जो प्रभु है Krishna, जो तेरा मित्र है Krishna, हम जानती हैं कि वो बहुत बड़ा ब्रह्मचारी एक समय पे था, लेकिन अभी चंद्रावली का संग कर करके, शैव्य आदि गोपियों का संग कर करके उसका जो ब्रह्मचार्य है वो पूरा नष्ट हो चुका है। ये तो किसका प्रभाव है? ये तो ब्रजभूमि का ही प्रभाव है जो यहाँ से मुक्ताएं आई हैं, इसलिए चुपचाप पांचवा हिस्सा जो है राधा जी को जाके दे दो। तो वहाँ पे मधुमंगल बोलते हैं हाँ तुम गोपियाँ भी तो बहुत बड़ी पतिव्रता हो, तभी तो तुमने जब मुक्ताओं की खेती करी तो उसमें से क्या निकला, उसमें से हिंसकमयी सारी झाड़ियाँ निकली हैं। अब आपस में फिर उनका और गोपियों और Krishna का आपस में वाक युद्ध होना शुरू होता है। वाक युद्ध यानी कि एक दूसरे को उल्टा सीधा बोलना शुरू करते हैं। अब फिर निर्धारित नहीं कर पाते कि उसका क्या मूल्य दें। उतने में ही क्या होता है, राधा जी का, क्योंकि राधा जी पास में ही एक निकुंज में छुपी हुई हैं, राधा जी सामने नहीं आई, तो राधा जी एक पत्र भेजती है। जैसी वो पत्र आता है Krishna के पास, Krishna उस पत्र को पढ़ते हैं। उस पत्र में लिखा होता है कि हे Krishna, हमारी भूमि पे, महारानी की भूमि पे तुमने जितनी भी खेती करी है उसका छठवां हिस्सा रख के जो पांच हिस्से बनते हैं वो राजा को दे दिए जाएं और साथ में ही गोपियों को सम्मान सहित वापस भेज दिया जाए, नहीं तो तुम्हारे ऊपर कार्रवाई करी जाएगी। तुम जैसे चतुर शिरोमणि के लिए ज़्यादा शब्द बोलने का कोई प्रयोजन नहीं है, इतने ही शब्दों में समझ जाओ। अब Krishna जब उस पत्र को पढ़ते हैं, उस पत्र को पढ़ते ही Krishna में रोमांच आ जाता है। क्यों? क्योंकि वो किसके अक्षर हैं? राधा जी द्वारा अक्षर लिखे हुए हैं। और उसमें आगे लिखा होता है कि अगर तुम इन मुक्ताओं को नहीं देना चाहते तो इन मुक्ताओं का जो कीमत बनती है वो कीमत गोपियों को दे दी जाए, हम उस पैसे से मथुरा से ही और मुक्ताओं को खरीद लाएंगी। अब उतने में ही मधुमंगल जब उस पत्र को पढ़ते हैं तो मधुमंगल बोलते हैं कि ये बताओ कि मैं हूँ ब्राह्मण, और ब्राह्मण कौन होते हैं? जिन्होंने वेद वाद सब पढ़े हुए हैं। गोपाल तापनी उपनिषद में लिखा है कि ये श्याम वन है, श्याम वन, तो ये वन जो है ये श्याम वन है, कहीं पे राधा वन नहीं श्याम वन लिखा है। तो ये पूरा का पूरा वन किसका है? श्याम का है, Krishna का है। तो राधा जी ना निकुंज से ही ऐसा इतना धीरे स्वर में बोलती है कि केवल ललिता और विशाखा सुन पाए। तो ललिता विशाखा सुन लेती है। राधा जी बोल रही हैं कि श्याम वन का अर्थ, अर्थ होता है जो श्याम रंग का है, ना कि कि जो श्याम जिसके मालिक हैं। तो ललिता जी बोलती है अरे तुम गैयाओं को चराने वाले, तुम्हें कौन से व्याकरण आता है? व्याकरण के बारे में तुम्हें कुछ पता है? व्याकरण के अनुसार श्याम वन का अर्थ हुआ जो श्याम वन का है। और देखो पास में ही बंशीवट है, बंशीवट भी कैसा है? श्याम वन का है। परसोली है जहाँ पे Krishna का रास हुआ, वो भी श्याम वन का है। तो श्याम वन का अर्थ होता है कि जो श्याम रंग का है, ना कि Krishna का है, इसलिए राधा जी का बनता है। और तुम जो बनता है राधा जी के सारे रत्नों को वापस करो। तो Krishna बोलते हैं कि देखो ज़्यादा बात करने से प्रयोजन नहीं है, मैंने इसमें खेती करी है, अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो तुम तो अपनी मुक्ताओं से खेती करके दिखा दो, तुमसे तो हुई नहीं, इसलिए चुपचाप मूल्य दो और जाओ यहाँ से। तो सब सारी गोपियाँ जो है वो बोलती हैं कि देखो Krishna, तुमको संग दोष हो गया है। किसका संग दोष हो गया है? बंसरी, ये है छिद्रों से युक्त, इसका संग करते करते तू भी दूषित हो गया है। इसलिए तो देख जो मुक्ताएं थी, मुक्ताओं का मतलब क्या होता है? मुक्त, जो परम मुक्त थी। जब वो तेरे संग में आई तो तेरे संग में आने से क्या हुआ? उनको गर्भवास करना पड़ा, उनको धरती के अंदर बोना पड़ा, गर्भवास हुआ। और गर्भवास होने के बाद उनका पुनः जन्म हुआ, पुनः मुक्ताएं हुई। और अब इसको तुम क्या कर रहे हो? छेद कर करके इसकी मालाएं बना रहे हो, अब इसको छेदों से युक्त होना पड़ रहा है। तो तेरे संग से तो देख उसका दोष हो गया। और राधा जी का देख, राधा जी ने जिन मुक्ताओं को बोया वो तो मुक्ताएं मुक्त थी और, और मुक्त हो गई। क्यों? क्योंकि वो नीचे से क्या हुई? गायब ही हो गई। तो इसलिए Krishna तुमने क्या किया? तुमने संगदोष करवाया, तुम्हारे संगदोष के कारण मुक्ताओं को बध होना पड़ा। और राधा जी का जब मुक्ताओं को बोया तो मुक्ताओं को ही उन्होंने मुक्त कर दिया। इसलिए राधा जी के जो खेती है वो है प्रेम की भूमि, और तुम्हारी खेती क्या है? तुम्हारी खेती तो ऐसी है जो पुना पुनः पुनः गर्भवास कराती है मुक्ताओं को। और देखो, और तुम कैसे हो कि तुम कह रहे हो कि तुमने अपनी सिद्धियों से इन मुक्ताओं को उत्पन्न किया है, तो क्या कोई भी अपनी कभी सिद्धियों को बेचता है? तुम तो क्या कर रहे हो, अपनी सिद्धियों को एक धन के लोभ में आके अपनी सिद्धियों को बेच रहे हो। कभी सिद्धियों को बेचा जाता है? तो Krishna कहते हैं कि देखो गोपियों, ललिता, मैं कौन हूँ? मैं हूँ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। जो वैश्य होते हैं उनके चार कार्य होते हैं। वैश्यों का क्या कार्य होता है? वैश्य जो है कृषि कर सकते हैं, वैश्य जो है ब्याज पे भी आगे दे सकते हैं, वैश्य जो है और क्या करते हैं, गोपालन आदि कार्य कर सकते हैं और व्यापार भी कर सकते हैं। तो मैं तो वैश्य का ही कार्य कर रहा हूँ। मैंने क्या किया है, मैं मैंने कृषि कार्य किया है, तो कृषि कार्य को नीच कार्य थोड़ी ना है।
तो गोपियाँ बोलती है कि भाई हमने देखो तीनों कार्य करते हुए तो देख लिया, लेकिन हमने देखो कभी ब्याज वाला कार्य करते हुए नहीं देखा। बोले हाँ आज करूँगा ना। कैसे करूँगा कि गोपियों तुम इसका नगद तो दे नहीं पा रही हो, कुछ नहीं होता, ब्याज में ही ले जाओ, ब्याज में ले जाओ, जितना देना है अभी दे दो, बाकी का ब्याज में देते रहना। तो वहाँ पे मधुमंगल बोलता है कि तू Krishna, तू बहुत सरल है, तू ब्याज के चक्कर में अपना मूल भी खो देगा। ये जब यहाँ से एक बारी मुक्ताओं को लेके अपने पति रूपी परकोटे परकोटे रूपी अपने पताओं, पति के जब घर में घुस जाएंगी, तब तू इनको वहाँ से बाहर नहीं निकाल पाएगा। सास ससुर रूपी पर्वत की गुफाओं में जाके घुस जाएंगी, तब तू अपना केवल ब्याज गिनते रह जाइयो और तेरा मूल भी चले जाएगा। तो Krishna कहते हैं नहीं नहीं, मैं जानता हूँ ये विशाखा जो है ये ब्याज देने में बड़ी पक्की है। कल मैंने इसको एक आलिंगन दिया रात को, तो इससे अगले दिन इसने मुझे दो आलिंगन दिए। इस गोपी को मैंने जब अपना अधर अमृत दिया, इसने मुझे चार गुना दिया। तो वहाँ पे सारी गोपियाँ थोड़ी लज्जित हो जाती हैं। तुंग विद्या को आता है गुस्सा। तुंग विद्या कहती है Krishna तुम गोपियों का संग कर करके तुम दूषित हो चुके हो, तुम्हारा जो अंत अंतर्करण है वो बहुत मलिन हो चुका है, इसलिए तुम्हें क्या करना चाहिए, तुम्हें अभी जाके राधा नाम करना चाहिए। राधा नाम करने से तुम्हारा अंतकरण शुद्ध होगा, उससे ही तुम्हारा जो धन है, तुम्हारा धन भी पवित्र हो जाएगा। तो Krishna कहते हैं हाँ तुंग विद्या, जब तू इतना बोल ही रही तो तू मेरी गुरु बन जाना, तू ही मुझे राधा नाम दे दे, क्योंकि बिना गुरु के तो मंत्र करना नहीं चाहिए। तुंग विद्या कहती है हाँ हाँ तेरी गुरु बन जाती हूँ, तेरे को राधा नाम में दीक्षा देती हूँ। Krishna कहते हैं ऐसे थोड़ी ना दीक्षा लूँगा, पहले गुरु की सेवा करनी चाहिए, गुरु की परीक्षा करनी चाहिए। मैं तेरे को पहले किसी निकुंज में लेके जाऊँगा, वहाँ पे तीन दिन मैं तेरा परीक्षा करूँगा, तू मेरी परीक्षण करियो, मैं तेरी अच्छी तरह सेवा करूँगा, तब जाके मैं मंत्र लूँगा। तो इस प्रकार से गोपियों का आपस में वाक चतुराई चली रही है। उतने में कौन आती है? उतने में आती है वृंदा देवी। तो वृंदा देवी कहती है कि देखो Krishna, गोपियाँ कुछ गलत नहीं कह रही, गोपियाँ सच कह रही हैं। ये जो वन है, ये पूरा वन, वन जो है, इसकी जो रानी है वो श्रीमती राधा रानी है, इसलिए बनता तो सारा का सारा जो मुक्ता है वो राधा जी के ही बनते हैं। फिर भी ये तुम्हें संतुष्ट करने के लिए, तुम्हारी प्रीति के लिए तुम्हें कुछ धन दे के तुमसे मुक्ताएं ले रही है तो दे दो ना। तो मधुमंगल बोलता है वृंदा देवी को, अरे मिथ्यावादिनी, तू दही के और मक्खन के और मिलाई के लालच में आके कुछ भी बातें बोलती रहती है, इनका पक्ष लेती है। नहीं, ये Krishna का ही वन है, हम पैसे लेके ही देंगे। तो इस प्रकार से उनका आपस में जो है वाक चतुराई होती है। और फिर वृंदा जी बोलती हैं कि देखो Krishna, मैं अभी के अभी यहाँ पे प्रत्यक्ष किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, मैं अभी के अभी ये साबित कर सकती हूँ कि ये वन किसका है, ये श्रीमती राधा रानी का वन है। अगर इस चीज़ को मैंने यहाँ पे स्थापित कर दिया कि ये वन पूरा राधा रानी का है, तब तुम्हें मुक्ताएँ देनी पड़ेगी। तो Krishna के सखा बोलते हैं कि ठीक है, फिर हम मुक्ताएँ दे देंगे। फिर अंतिम बाण छोड़ा जाता है, जिसमें श्रीमती वृंदा देवी कहती है कि देखो, यहाँ की जो चंपक लताएं हैं, ब्रज की जो चंपक लताओं की कांति है, वो कांति किससे मिलती है? वो श्रीमती राधा रानी की कांति से मिलती है। तो राधा रानी की कांति का सामान्य को प्राप्त कर रही है। यहाँ के जो विकसित कमल समूह हैं, यहाँ के जो विकसित कमल समूह है वो मानो राधा जी के मुख कमल के स्वरूप को प्राप्त हो रहे हैं। इससे साफ पता चलता है कि ये किसका वन है? श्रीमती राधा रानी का वन है। यहाँ के जो उन्मत्त हरिणियों के नेत्र हैं, वो नेत्र की जो शोभा है बिल्कुल ऐसे लगता है मानो राधा रानी के नेत्र हों। यहाँ के जो सुंदर विकसित बड़े बहु बहु बहुमूल्य पुष्प हैं, इन पुष्पों को कौन से पुष्प? बंदूक के पुष्प, जो लाल रंग के पुष्प होते हैं, बिंबा के पुष्प, इन पुष्पों को देखने से ऐसे लगता है अमृत को भी निंदनीय करने वाले राधा जी के जो अधर हैं उनसे ही इन्होंने इस कांति को प्राप्त किया हो। यहाँ की जो वलरियाँ हैं, जो वलरियाँ होती हैं, जो वृक्ष की बड़ी सुंदर सुंदर वलरियाँ ऐसे भुजाओं की तरह खड़ी होती है, मानो ऐसे लगता है ये राधा जी की भुजाओं के सामान्य को प्राप्त हो रही है, समानता को प्राप्त कर रही है। यहाँ के जो शुक पक्षी हैं, शुक पक्षी मानो शुक पक्षी की जो नासिका है, ऐसे लगता है कि वो राधा जी की नासिका के स्वरूपे को प्राप्त हो रही हैं। तो वहाँ पे वो तुलना करती हैं, तुलना करती है कि किस प्रकार से कुसुम समूह का हास्य जिसने क्या कर दिया है, भ्रमरों को अंधा कर दिया है। यहाँ की कुंद की कलिकाएँ, उनको देख के ऐसे लगता है राधा जी की दंत कांति जो है उसके स्वरूप को उन्होंने प्राप्त किया है। यहाँ की भ्रमरों की पंक्तियों को देखो Krishna, ये जो भ्रमरों की पंक्तियाँ हैं ऐसे लगता है राधा जी की जो भ्रू युगल है उसके समान हो। तो जब Krishna वृंदा देवी से इस प्रकार से इस वृंदावन की शोभा का जो समानता है राधा जी के अंगों से सुन रहे हैं, Krishna जो है रोमांचित हो रहे हैं। अरे यहाँ के स्वर्ण निर्मित सिंहासन देखो, मानो ऐसे लगता है ये दिदीप्यमान राधा जी के वक्षस्थल से ही प्रकट हुए हों। यहाँ के हाथियों का गमन देखो, मानो ऐसे लगता है राधा जी से गमन करने की इन्होंने शिक्षा को प्राप्त किया हो। यहाँ के खंजन पक्षियों को देखो, राधा जी के नेत्र के नृत्य से ही इन्होंने राधा जी के जो नृत्य रूपी जो नृत्य का क्रम है मानो वही इनके गुरु हों। यहाँ की यमुना जी की धारा को देखो, यमुना जी की धारा को ऐसे लगता है कि राधा जी के जो अश्रु हैं, राधा जी के जो अश्रु हैं जो कि काजल से युक्त होकर आते हैं, मानो वही यमुना जी की धारा का वर्ण हो। अरे यहाँ का गुंजा फल देखो, राधा जी के अनुराग से ही मानो जो उत्पन्न हुआ है। और क्या तुम भूल गए, ब्रह्मा जी आए थे, स्वयं शिव जी आए थे, स्वयं योग मासी पूर्णमासी देवी आई थी, सावित्री आई थी, पार्वती आई थी, सब गंधर्व आए थे और सबने मिलके क्या किया था, राधा जी का महाअभिषेक करके राधा जी को वृंदावन वनेश्वरी के रूप में घोषित किया था। अरे मानसी गंगा को देखो, मानो उसका निर्मल जल राधा जी के निर्मल चित्त के साथ हो। तो इस प्रकार से जब उन्होंने वृंदा देवी ने Krishna को समझाया कि ये वन किसका है, ये वन जो है श्रीमती राधा रानी का ही वन है। और अगर मधुमंगल मधुमंगल Krishna को इस कार्य से करने के लिए बीच में बाधा बनेगा तो मधुमंगल को बंदी बना लिया जाएगा। तो मधुमंगल एकदम से डर जाते हैं और Krishna को बोलते हैं कि देखो Krishna, मेरे को घर का कोई विशेष काम याद आ गया, मैं तो चला। तो Krishna बोलते हैं अरे तू ब्राह्मण नहीं है, डरपोक है, दो मिनट रुक नहीं सकता, यहीं पे रुक जा, विलम्ब अरे तू ब्राह्मण है या डरपोक है, इन गोपियों से डर के कहाँ जा रहा है, यहीं पे खड़े रहे, तू पुरुष है क्या? तो मधुमंगल बोलते हैं Krishna को, हाँ हाँ मैंने भी तेरा पुरुषत्व देख लिया था, जब दान घाटी के समय गोपियाँ मुझे बांध के लेके जा रही थी और मैं तेरे को बुलाई जा रहा था, अब तब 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 तूने मेरी रक्षा करी थी क्या? तब तो मेरे ब्रह्म तेज ने ही मेरी रक्षा करी थी, कहीं दोबारा ऐसा ना हो इसलिए मैं तो चला। तो उतने में ही Krishna अपने सारे सखाओं के साथ मिलके क्या करते हैं, बोलते हैं कि देखो गोपियाँ मेरी अनुरागनी है, राधा जी मेरे प्रति कठोर से कठोर भी अगर वो व्यवहार करे तब भी मैं स्वभाव से ही कोमल, राधा जी के नाम को सुनने से ही मैं अपने अंगों का अनुसंधान नहीं कर पाता और मैं वन में भटकने वाला, मैं कहाँ इन मुक्ताओं को रखूँगा। और इन मुक्ताओं को मैं क्या करता हूँ, इन मुक्ताओं को मैं गोपियों को दे देता हूँ, जो इनको देना हो दे दे, और जितना अभी दे सकती हैं दे दें, जितना दो दिन के अंदर अगर देना है दे दें, कुछ नहीं भी देंगी तब भी ये मुक्ताएं मैं क्या करूँगा, अपनी प्रिय अपनी अनुरागनी गोपियों को ही दूंगा। फिर Krishna क्या करते हैं, वहाँ पे सब गोपियों का बड़ा सुंदर सुंदर मुक्ताओं से श्रृंगार करते हैं, एक एक गोपी का, और बड़ा ही सुंदर फिर उनका आपस में जो लेन देन होता है मुक्ताओं का वो होता है प्रेम से, क्योंकि ब्रज कैसी नगरी है, वो प्रेम की नगरी है, जहाँ पे एकमात्र मूल्य है वो है प्रेम। प्रेम से ही Krishna को प्राप्त किया जा सकता है। भक्तिर एव नाम नयति, भक्तिर एव नाम दर्शति, भक्तिर एव भूयसी, भक्तिर वशा पुरुषो। भक्ति यानी कि प्रेम से ही Krishna को प्राप्त किया जाता है, प्रेम से ही Krishna के दर्शन होते हैं, वो प्रेम ही Krishna तक लेके जाता है। और वो प्रेम कैसा है, वो प्रेम एक ऐसी चीज़ है, Krishna नचाए भक्तिर नचाए, आपने नाचे तीनों नाचे एक ठानी। वो प्रेम जो है Krishna को भी नचाता है, वही प्रेम गोपियों को भी नचाता है, और वो प्रेम खुद भी नाचता है। तो अपूर्व है ये वृंदावन की क्यारी, अपूर्व है वो Mukta Charit, अपूर्व है वो मुक्ता, अपूर्व है वो मुक्ता को बोने वाले, अपूर्व है वो मुक्ता की खेती करने वाले, अपूर्व है उस मुक्ताओं को खरीदने वाले, और अपूर्व है इस Mukta Charit को श्रवण करने वाले, और अपूर्व है ये ब्रज नगरी जहाँ पे इतनी सुंदर सुंदर लीलाएं हैं जो हैं Krishna अपनी गोपियों के साथ रचते हैं। तो इसी के साथ हम यहाँ पे वाणी को विश्राम देते हैं इस प्रार्थना के साथ कि हमारे को भी कब ऐसा होगा कि इस ब्रज भूमि की जो मुक्ता है, जो कि भगवान श्रीकृष्ण जिससे गोपियों को श्रृंगार किया है, कब ऐसा होगा कि हम इस संसार में पड़े हुए चौरासी लाख योनि में जीव, कि कब हम उस शोभा का दर्शन कर पाएंगे, यही हमारी प्रार्थना है। निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।